ये खाने के लिए खाना किधर बनता है?
खाना बनता है ऑफिस में।
ऑफिस में?
हाँ, ऑफिस।
मतलब जो आप लोगों का ऑफिस उसमें खाना बनता है?
हाँ, ऑफिस में ही खाना बनता है।
ऑफिस है या किचन है वो?
आप बनाने का जगह नहीं तो वहीं पे मतलब किचन किया गया है, उसी को किचन किया गया है।
वही किचन किया तो
ऑफिस है और इसमें सारा डॉक्यूमेंट यहाँ रखा हुआ है और किताब उताब आता है या डायरी या कॉपी जो भी आता है वहाँ से मटेरियल बीआरसी से, तो यहाँ पे एडजस्ट किया जाता है उसको, और उस तरफ खाना भी बनता है।
देखिए, ये विद्यालय का ऑफिस है और इसी के डॉक्यूमेंट जहां पे रखा गया है गोदरेज में, उसके ठीक सामने यहाँ पर चावल निकल रहा है क्योंकि बच्चे के लिए मिड डे मील का खाना बन रहा है। और ये तस्वीर देखिए, यहाँ पर चूल्हा जला है, चूल्हे पर क्या चढ़ा है? चूल्हे पर
ये तस्वीर है पटना की, हाँ राजधानी पटना, वो पटना जो कभी शिक्षा के केंद्र के लिए मशहूर रहा, लेकिन सत्ता में मशगूल लोगों के खोखले दावे में राजधानी के नाक के नीचे एक स्कूल की हालत क्या है, ये बताने के लिए काफी है। इस तस्वीर को देखकर आपको मालूम चलेगा कि शिक्षा व्यवस्था की हालत क्या है। पता नहीं चल रहा है ऑफिस में किचन है कि किचन में ऑफिस, क्लासरूम में भीड़ है या भीड़ में क्लासरूम, जमीन से छूती छत है। नीतीश बाबू देख लीजिए स्कूल की क्या गत है। नीतीश बाबू की कुर्सी और बेंच भले सेफ है, लेकिन यहाँ कुछ बच्चे बेंच पर हैं, कुछ नीचे हैं। जो नीचे हैं उन्हें बेंच पर बैठने का मौका नहीं मिला, जो आज बेंच पर हैं कल पता नहीं उन्हें बैठने का मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा। राजधानी के इस स्कूल की हालत जानने के लिए हमारे संवाददाता अनिकेत फुलवारी शरीफ के इलाके में पहुंचे। सोरंगपुर प्राथमिक विद्यालय में प्रवेश करना किसी सुरंग में प्रवेश करने जैसा रहा। आधे स्कूल जमीन से नीचे तो आधे स्कूल जमीन के ऊपर। उन्नीस सौ छियानवे में बनी इस स्कूल का आधा हिस्सा जमीन के अंदर धंस चुका है। महज पांच फीट की ऊंचाई पर छत है और उसके नीचे दो कमरा है। सर झुकाकर नहीं आए तो सर फूटने की गारंटी पक्की। एक ही कमरे में कक्षा एक से पांच तक की पढ़ाई होती है। दूसरा कमरा शिक्षक का ऑफिस है जहां मिड डे मील का खाना बनता है। बाहर शौचालय है लेकिन ताला लगा है। शिक्षिकाओं का कहना है कि पानी का कनेक्शन नहीं है, छात्रों को शौचालय के लिए आसपास के घरों में जाना पड़ता है। बिहार तक की टीम ग्राउंड जीरो पर जब इस स्कूल का हाल जानने पहुंची तो सबसे पहले बरामदे पर देखा कि कुछ छात्र बोरा बिछाकर जमीन पर पढ़ाई कर रहे थे। वहीं टेबल पर बैठी प्रभारी शिक्षिका उन छात्रों को पढ़ा रही थी। बिहार तक ने शिक्षिका से पूछा कि ये बच्चे जमीन पर क्यों पढ़ रहे हैं। पता चला स्कूल में दो ही कमरे हैं, एक ऑफिस है जिसमें सारे कागजात हैं और उसी में मिड डे मील का खाना भी बनता है। एक अन्य शिक्षिका ने बताया कि इस स्कूल में चौरासी छात्र हैं, रोजाना पचास से ऊपर बच्चे पढ़ाई करते हैं। जिस दिन सभी छात्र पहुंच जाते हैं तो रूम में छात्रों को बैठाना मुश्किल हो जाता है। बेंच डेस्क तो दूर, जमीन पर बैठने तक की जगह नहीं बचती।
इसी में एडजस्ट करना पड़ता है।
इस स्कूल में एक ही क्लासरूम है?
हाँ, एक ही क्लासरूम है।
अच्छा, तो मतलब अभी कभी कभी अगर पूरे बच्चे आ जाते होंगे तो कहाँ बैठते हैं?
तो वो नीचे ही इस तरह से एडजस्ट करते हैं, नहीं तो फिर यहाँ मतलब जहाँ पे जगह मिल जाता है वहाँ नीचे में एडजस्ट कर देते हैं फर्श बिछाकर।
फर्श बिछा करके।
जी।
अच्छा, और क्या क्या दिक्कतें आती हैं इस स्कूल में?
इस स्कूल में पहला तो ये बैठने वाला दिक्कत हो जाता है।
हम्म,
दूसरा है कि टॉयलेट जो बना है उसको पूरी तरह से कंप्लीट नहीं किया गया, पानी वानी का अंदर व्यवस्था नहीं है, नल वल को मतलब चालू नहीं किए हैं।
हम्म, हम्म।
और ये जो पीछे जो है सालों भर पानी जमा रहता है।
एक बार स्कूल की तस्वीर देखिए और पूछिए अपने आप से सवाल कि इन बच्चों की जिम्मेदारी आखिर किसकी है।
लेकिन ये राजधानी का ही स्कूल है। सबसे पहले आप ये तस्वीर देखिए, हम अपने सहयोगी को चाहेंगे कि आप ये तस्वीर देखिए। ये राजधानी का प्राथमिक विद्यालय सोरंगपुर फुलवारी शरीफ में मौजूद ये स्कूल है और इसकी छत और दीवारों की हाइट देखिए, जमीन से शुरू होते इसके दीवारों की जो हाइट है वो खत्म हो जाती है, शुरू होते ही खत्म हो जाती है। आपको बता दें इस प्राइमरी स्कूल के बारे में कि यहाँ पर सिर्फ एक क्लासरूम है और इसमें पांच क्लास चलते हैं और चौरासी बच्चे जो है यहाँ पर बैठते हैं और जो शिक्षक का ऑफिस है उसी में खाना बनता है। हम आपको ग्राउंड रिपोर्ट में ये पूरी तस्वीर दिखाएंगे इस स्कूल की कि देखिए किस तरीके से किस खस्ता स्थिति में इस स्कूल की जो है स्थिति है और यहाँ पर बच्चे जो है वो पढ़ने आ रहे हैं। सबसे पहले आप ये तस्वीर देखिए कि किस तरीके से जमीन से शुरू होते ही दीवारें जो है वो खत्म हो जाती है, छत कितना नीचा है, जाकि यहाँ पर आने जाने बच्चों वाले बच्चों को भी चोटें लग जाती होंगी। देखिए सबसे पहले आप ये तस्वीर देखिए, ये बरामदा है और बरामदे पर बैठ करके जो यहाँ के बच्चे हैं वो पढ़ाई कर रहे हैं। देखिए इस स्कूल में इन बच्चों को बैठने के लिए न टेबल है न डेस्क है और शिक्षा विभाग की तरफ से न इन लोगों को टेबल दिला दिलाया गया है, न ही डेस्क दिलाया गया है और न ही ऊपर छत के ऊपर आप पंखा देख रहे होंगे। जब राजधानी में चौवालीस डिग्री टेम्परेचर से भी ऊपर गर्मी होती है, उस गर्मी में भी ये बच्चे यहीं बैठकर बैठकर पढ़ाई करते हैं। यहाँ पर बैठती हैं शिक्षिका मैडम और वहाँ पर देखिए इस स्कूल की जो प्रभारी मैडम है, हम उनसे बातचीत करेंगे और स्कूल के बारे में बेहतर जानकारी लेने की कोशिश करेंगे। मैम एक मिनट आपका समय चाहूंगा। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पुष्पा है।
हाँ?
पुष्पा नाम है।
पुष्पा नाम है। कितने स्कूल चलते, कितने क्लास चलते हैं इस स्कूल में?
इसमें पाँच क्लास है।
पांच क्लास है।
हाँ।
अच्छा, ये जो जमीन पर बैठे हैं स्टूडेंट हैं, ये लोग कौन है?
ये वन टू का है।
वन टू का है, एक साथ में ही दोनों पढ़ते हैं, तो पढ़ाने में दिक्कत होती है?
वन टू का। दोनों एक साथ पढ़ता है। हाँ, दिक्कत होती है, पढ़ाने दिक्कत होता है।
हाँ? अच्छा, स्कूल की हाइट काफी छोटी है, इससे भी दिक्कतें होती है,
हाँ, इससे भी दिक्कत होता है, गर्मी पूरा लगता है।
गर्मी लगता है।
हाँ, गर्मी अच्छी लगता है।
कितने क्लासरूम है इस स्कूल में?
दो गो है, दो दो गो क्लासरूम है।
दो क्लासरूम है। अच्छा, तो एक एक क्लासरूम में कितने कितने बच्चे पढ़ते हैं?
एक क्लासरूम में है अथी तो नहीं किए हैं, रहबे करता है चौ अट्ठाईस बच्चा रहता है।
मतलब टोटल बच्चे कितने हैं इस स्कूल में?
हाँ, चौरासी बच्चा है।
चौरासी बच्चे एक साथ बैठ के पढ़ते हैं।
हाँ, चौरासी।
चलिए, तो ये बरामदे पर जो आप बच्चों को देख रहे हैं ये पहले और दूसरे के छात्र हैं। अब हम क्लासरूम में चलते हैं, जो इस स्कूल का इकलौता क्लासरूम कह सकते हैं, जहां पर बच्चे देखिए ये पढ़ाई कर रहे हैं। और आपको देखने में तो लग रहा होगा कि इस क्लास में सिर्फ एक क्लास के बच्चे होंगे, एक साथ बैठ करके पढ़ रहे होंगे। पहले तो ये तस्वीर देख लीजिए कि कुछ बच्चे बेंच और डेस्क पर हैं तो कुछ बच्चे जमीन पर बोरा बिछा करके पढ़ाई कर रहे हैं। हमारे साथ शिक्षिका मैडम है, हम इनसे बातचीत करेंगे।
क्या नाम है मैम आपका?
मेरा नाम ज़ैनब हुआ।
जैन हुआ। आप यहाँ पढ़ाती हैं?
जी।
अच्छा, इस क्लास में सबसे पहले बता दीजिए, हम अपने सहयोगी से चाहेंगे कि क्लास को दिखाते रहें। इस क्लास में बता दीजिए कितने बच्चे पढ़ रहे हैं और कौन-कौन से क्लास के बच्चे हैं इसमें?
यहाँ पे थ्री, फोर और फाइव के बच्चे बैठे हुए हैं।
मतलब एक ही क्लास में तीन क्लास के बच्चे पढ़ रहे हैं?
हाँ, तीन क्लास के बच्चे, क्योंकि एक ही क्लासरूम है ना, तो इसी में एडजस्ट करना पड़ता है।
इस स्कूल में एक ही क्लासरूम है?
हाँ, एक ही क्लासरूम है।
अच्छा, तो मतलब अभी कभी-कभी अगर पूरे बच्चे आ जाते होंगे तो कहाँ बैठते हैं?
तो वो नीचे ही इस तरह से एडजस्ट करते हैं, नहीं तो फिर यहाँ मतलब जहाँ पे जगह मिल जाता है वहाँ नीचे में एडजस्ट कर देते हैं फर्श बिछा कर।
फर्श बिछा करके।
जी।
अच्छा, और क्या-क्या दिक्कतें आती हैं इस स्कूल में?
इस स्कूल में पहला तो ये बैठने वाला दिक्कत हो जाता है।
हम्म,
दूसरा है कि टॉयलेट जो बना है उसको पूरी तरह से कंप्लीट नहीं किया गया, पानी वानी का अंदर व्यवस्था नहीं है, नल वल को मतलब चालू नहीं किए हैं।
हम्म, हम्म,
और ये जो पीछे जो है सालों भर पानी जमा रहता है, जिसके कारण रह रह के वहाँ से स्मेल आता है।
हम्म,
बच्चों को भी बहुत बच्चों को भी बहुत दिक्कत होता है वहाँ से बैठने में।
हम्म,
आप बच्चे से भी पूछ सकते हैं कि क्या क्या उन लोग को परेशानी, कई बार तो खिड़की बंद करना पड़ता है जिसकी वजह से अंदर और थोड़ा अंधेरा भी हो जाता है क्लास में।
हम्म। अच्छा, आपने इसको लेकर के शिक्षा विभाग में किसी अधिकारी को कंप्लेन किया है कि इस स्कूल को बनाया जाए, ऐसा कुछ?
हाँ, इसको तो लेकर मतलब कई बार यहाँ से अभी तो मतलब कि फंड आया था तो इस तरह से मतलब स्कूल को थोड़ा बढ़ाया गया, नहीं तो पहले पानी वानी यहाँ पे जमा रहता था।
अच्छा, मतलब ये जमीन से नीचे था स्कूल?
हाँ, ज़मीन से बहुत ज़्यादा बढ़ाया है, ये तो ये बता रहा है लेवल ऊपर।
जमीन से नीचे था। हम्म, छत का लेवल।
हाँ।
अच्छा, ये इन बच्चों के लिए खाने के लिए खाना किधर बनता है?
खाना बनता है ऑफिस में।
ऑफिस में?
हाँ, ऑफिस।
मतलब जो आप लोगों का ऑफिस उसमें खाना बनता है?
हाँ, ऑफिस में ही खाना बनता है।
तो ऑफिस है या किचन है वो?
आप बनाने का जगह नहीं है तो वहीं पे मतलब किचन किया गया है, उसी को किचन किया गया है।
वहीं किचन किया गया है। तो इन बच्चों के डॉक्यूमेंट्स भी होते होंगे उसमें, जो पढ़ते होंगे, एडमिशन के कागजात, स्कूल के कागजात भी उसी में होंगे, उसी में रहता है।
हाँ, सारा कुछ वहीं रहता है। जी।
तो रिस्क है उसमें। चाहे थोड़ा दिखाएंगे मुझे वो ऑफिस, चाहूंगा दिखाएं अगर आप।
हाँ। जी।
तो चलिए हम इस स्कूल का जो ऑफिस है वो देखने की कोशिश कर रहे हैं, जहां पर इनका कहना है कि उसी ऑफिस में इन बच्चों के लिए मिड डे मील का जो खाना है वो बनता है। देखिए ये ऑफिस है, ये इन शिक्षिकाओं का ऑफिस है। आ, आपको बता दें कि इस स्कूल में दो शिक्षिका हैं जो कि प्रभारी हैं, उनका नाम पुष्पा है और जैनब अंजुम जो कि अभी हमारे साथ हैं, ये दूसरी शिक्षिका हैं। देखिए ये ऑफिस है।
जी, ये ऑफिस है और इसमें सारा डॉक्यूमेंट यहाँ रखा हुआ है और किताब उताब आता है या डायरी या कॉपी जो भी आता है वहाँ से मटेरियल बीआरसी से, तो यहाँ पे एडजस्ट किया जाता है उसको और उस तरफ खाना भी बनता है।
देखिए ये विद्यालय का ऑफिस है और इसी के डॉक्यूमेंट जहां पे रखा गया है गोदरेज में, उसके ठीक सामने यहाँ पर चावल निकल रहा है, क्योंकि बच्चे के लिए मिड डे मील का खाना बन रहा है। और ये तस्वीर देखिए, यहाँ पर चूल्हा जला है, चूल्हे पर क्या चढ़ा है? चूल्हे पर चावल।
चावल आधा
रोजाना कितने बच्चों का खाना बनता है यहाँ पर?
अस्सी पचासी बच्चा।
अस्सी पचासी बच्चों का बन जाता है।
हम्म।
तो देखिए अस्सी पचासी बच्चे जो हैं इस स्कूल में हैं और पांच क्लास यानी कि प्राइमरी स्कूल है, यानी कि एक से लेकर पांचवीं तक के छात्रों की यहाँ पर पढ़ाई होती है। लेकिन पांच क्लास के छात्रों को पढ़ाने के लिए महज दो शिक्षिका हैं इस स्कूल में, एक प्रभारी जो कि पुष्पा जी हैं और दूसरी जैनब अंजुम है। यही दोनों मिलकर के इस पूरे स्कूल को चलाती हैं। और स्कूल की छत की हाइट तो आप देख ही चुके होंगे। और एक और परेशानी जो कि ये बता रही थी कि यहाँ पर इस स्कूल में शौचालय तो बना दिया गया है, लेकिन शौचालय में पानी की व्यवस्था नहीं की गई है। वजह ये है, इसका परिणाम ये देख सकते हैं कि शौचालय पे ताला लटका है। अब ये बच्चे शौचालय के लिए कहाँ जाते हैं हम ये जानेंगे। जब जब शौचालय में ताला लटका है तो ये बच्चे कहाँ जाते हैं शौचालय?
अगल बगल में घर है, वहीं जाते हैं वो लोग।
मतलब आसपास के घर के लोगों के पास जाते हैं।
हाँ हाँ आसपास के घर में जाते हैं।
तो, तो देखा आपने कि किस तरीके से इस स्कूल की खस्ता हालत है कि यहाँ के बच्चे को जब शौचालय जाना होता है तो आसपास के घरों में जाते हैं। कुछ आसपास के लोग भी हैं, हम उन लोगों से बातचीत करते हैं जिनके बच्चे यहाँ पर पढ़ते होंगे। आ, क्या नाम है आपका? सूरज कुमार। इस मोहल्ले के बच्चे जो हैं यहीं पढ़ते हैं। हाँ, तो स्कूल की स्थिति कैसी है, क्या कहेंगे?
हाँ पढ़ते तो यहीं हैं। तो देख ही रहे सब स्कूल अथी में धरती में धंसा जा रहा है, देख ही नहीं रहे हैं। शौचालय है तो शौचालय के लिए लोग बच्चा पीछे जाता है जी, उधर <coughs> मंदिर तरफ।
पीछे जाता है। अच्छा,
बोला गया तो मैडम कहते हैं कि हमरे ज़मीन में जा जा रहा है, तो हम उसको क्या कर सकते हैं हम लोग। देखिए उसमें ताला लगा हुआ है।
बिल्कुल। तो देखिए पानी की व्यवस्था यहाँ पर नहीं है, शौचालय में ताला लगा है और इस प्राइमरी स्कूल का हाल कितना खस्ता है वो आपने इस ग्राउंड रिपोर्ट में आ, देख सकते हैं किस तरीके से कि जहाँ पर जो बच्चे हैं वो किस तरह जमीन पर बैठकर पढ़ाई कर रहे हैं। एक तरफ तो बिहार सरकार शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने का दावा करती है और दूसरी तरफ तस्वीरें जो है वो आपके सामने है।
वरीय अधिकारी को सूचना दी गई, लेकिन कोई ठोस उपाय नहीं मिल सका। अभिभावक परेशान हैं, शिक्षिका परेशान हैं और बच्चों के भविष्य का अंदाजा आप खुद लगाइए। शिक्षा व्यवस्था दुरुस्त होने का दावा करने वाले सिस्टम को इस विद्यालय का भ्रमण जरूर करनी चाहिए। पटना से अनिकेत कुमार की रिपोर्ट, बिहार तक।